इसमें एक क्वेश्चन देखिए और दिया गया आप लोग का। अभी हम अक्षीय स्थिति के लिए वैद्युत क्षेत्र के लिए बताए थे, अब अक्षीय स्थिति के लिए हम वैद्युत विभव का मान बता रहे हैं कैसे सॉल्व होता है। सेम टू सेम हो ऐसे देख लीजिएगा। यहाँ पर दो आवेश लेते हैं, यानी दो बिंदु लेते हैं, एक पॉइंट ए होता है, एक बी होता है। ए पर आपका प्लस क्यू है, बी पर आपका माइनस क्यू है। यहाँ पर मध्य पॉइंट को लेते हैं ओ। आवेशों के बीच की दूरी हमेशा टू एल होती है। यहाँ से यहाँ तक पूरा कितना होता है, टू एल। जब इसको हम मध्य बिंदु में कर दिए हैं तो यहाँ से यहाँ तक आएगा आपका एल, यहाँ से यहाँ तक ये भी क्या आएगा, एल। आवेश मध्य बिंदु से स्मॉल आर दूरी पर कोई पॉइंट होता है आपका पी, जिस पर हमको अब की बार क्या ज्ञात करना है, विभव ज्ञात करना है। तो देखिए विभव कैसे ज्ञात होता है आपका। सबसे पहले हम पॉइंट क्यू से उस बिंदु की दूरी ज्ञात करते हैं। तो पॉइंट क्यू से उस बिंदु की दूरी क्या होगी, यानी बिंदु ए से पी की दूरी, यहाँ से पूरा आर है। अगर हम पूरे में से इसको निकाल दें एल को, तो इसकी दूरी पता हो जाएगी आर माइनस एल आ जाएगी। अब अगला हम माइनस क्यू से देखते हैं, इस पॉइंट से इस पॉइंट की दूरी, बिंदु बी से बिंदु पी की दूरी, यह आर है, यह एल है, तो पूरा कितना हो जाएगा, आर प्लस एल हो जाएगा। तो सबसे पहले लिखते हैं यहाँ पर विभव का फार्मूला, आप लोग जान लीजिए विभव का फार्मूला क्या होता है, V equal to one upon four pi epsilon zero Q upon R होता है यह फार्मूला, इसी से आपका सॉल्व होना है, ठीक है। तो सबसे पहले करते हैं बिंदु ए पर हम चलते हैं, तो लिखेंगे बिंदु ए पर कौन सा आवेश है, प्लस क्यू आवेश के कारण उत्पन्न वैद्युत विभव। विद्युत विभव को V से ए पर है तो ए हो जाएगा प्लस क्यू के लिए था, तो फार्मूला आप लोग देख सकते हैं one upon four pi epsilon zero Q बटे, लेकिन ए से हमारी दूरी, दूरी तो आर होता ही है, लेकिन बिंदु ए से उसकी दूरी क्या है, R minus L, R minus L हो जाएगा। हमने इक्वेशन मान लिया फर्स्ट। इसके बाद लिखेंगे बिंदु बी पर माइनस क्यू, देखिए बिंदु बी पर क्या आपका माइनस क्यू है, तो बिंदु बी पर माइनस क्यू आवेश के कारण उत्पन्न वैद्युत विभव। अब वैद्युत विभव क्या हो जाएगा आपका, वीबी हो जाएगा, क्योंकि बिंदु बी पर था। अब माइनस के लिए इसमें चिन्ह अलग होता है, वैद्युत क्षेत्र में तो हम माइनस चिन्ह और प्लस चिन्ह नहीं लेके चलेंगे, लेकिन विभव में लेके चलना है। प्लस क्यू के लिए था तो प्लस में, माइनस क्यू के लिए था तो one upon four pi epsilon zero, यहाँ पर क्यू की जगह क्या आ जाएगा, माइनस क्यू बटे इसकी दूरी क्या है बिंदु बी के लिए, उसकी दूरी आर प्लस एल था, तो हम यहाँ पर लिख देंगे आर प्लस एल, या V B equal to minus बाहर आ जाएगा तो minus one upon four pi epsilon zero Q बटे आर प्लस एल आ जाएगा। हमने इक्वेशन क्या मान लिया इसको सेकेंड। अब लिखेंगे परिणामी वैद्युत विभव। अब परिणामी वैद्युत विभव होता है V equal to V A plus V B, इसमें अलग है, ठीक है ना। जस्ट आएगा V equal to V A, V A की वैल्यू आपके पास दी गई है, क्या है यहाँ पर देखिए one upon four pi epsilon zero Q बटे आर माइनस एल, फिर प्लस लिखा गया है वी बी, वी बी की वैल्यू देखिए माइनस में है, आ जाएगा minus one upon four pi epsilon zero Q बटे आर प्लस एल। हमने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया। तो वी इक्वल टू क्या आ जाएगा, अब दोनों में क्या कॉमन है, one upon four pi epsilon zero और क्यू दोनों में है, तो हमने कॉमन कर लिया one upon four pi epsilon zero और क्यू। तो यह निकलेगा, यह पूरा निकल जाएगा, तो केवल आर माइनस एल बटे में है, यानी एक बटे आर माइनस एल बचेगा, प्लस का मल्टीप्लाई माइनस में, यानी प्लस माइनस का गुणा क्या होगा, माइनस वन अपान क्या बचेगा, आर प्लस एल। अब इसका लघुत्तम लेना है बस, तो वी इक्वल टू आ जाएगा one upon four pi epsilon zero Q, इसका लघुत्तम क्या आएगा, A minus B A plus B, A square minus B square, इसका गुणा होगा इसमें आर प्लस एल, एक कोष्टक में बीच में माइनस कोष्टक लगा देंगे, नहीं तो गलत हो जाएगा, आर माइनस एल का गुणा एक में आर माइनस एल। अब क्या आ जाएगा, V equal to one upon four pi epsilon zero Q into R plus L लिखा गया है, कोष्टक हटाएंगे तो माइनस का अंदर गुणा हो जाएगा, चिन्ह बदल जाएगा, माइनस आर हो जाएगा, माइनस एल है तो प्लस एल हो जाएगा, upon R square minus L square. अब लिखेंगे यहाँ पर माइनस आर से plus R cancel, R square नीचे हम देखेंगे आर बहुत बड़ा है किससे, एल से, तो एल को हम निगलेक्ट कर देंगे यानी छोड़ देंगे, तो वी इक्वल टू आ जाएगा one upon four pi epsilon zero Q into L, L दो बार टू एल हो जाएगा, अपान एल स्क्वायर छोड़ देंगे, क्या बचेगा केवल आर स्क्वायर, तो वी इक्वल टू क्या आ जाएगा one upon four pi epsilon zero Q into two L किसका मान होता है, पी का, अब बटे आर स्क्वायर। अब इसमें आप लोगों को एक चीज़ ध्यान रखना है, अक्षीय स्थिति के लिए हमारा यही मेन फार्मूला है, क्यू इंटू टू एल लिख देंगे, क्योंकि पी बराबर होता है क्यू इंटू टू एल, यानी इसको वैद्युत द्विध्रुव, वैद्युत द्विध्रुव बोलते हैं, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण है एक आवेश और उनके बीच की दूरी को, ठीक है ना। तो यहाँ तक आपको क्वेश्चन देख लीजिएगा, अगर कोई भी क्वेश्चन नहीं समझ में आए तो कमेंट में आप कह सकते हैं, ठीक है।